नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं लक्ष विद अतुल और मॉडरन हिस्टी के इंतरगत यह हमारा दूसरा वीडियो है अपने पिछले वीडियो में हमने यूरोपियों के आगमन के तहत आगमन की प्रेश्ट भूमी को समझा था आज हम दूसरे वीडियो में पुर्तगालियों के बारे समझेंगे हमने आपको पिछले वीडियो में बताया था यूरोपिय किस तरह से भारत में आते हैं उनका क्रम जो है यहाँ पर नीचे लिखा हुआ है आप देख रहे हैं सबसे पहले पुर्तगाली डच फिर अंगरेज इस तरह से क्रम सहव भारत की ओर आते हैं तो उनके आगमन के क्रम को देखते हुए सबसे पहला नंबर पुर्तगालियों का है तो आज हम पुर्तगालियों के बारे में अध्यन करते हैं चलिए प्रारण करते हैं पुर्तगालियों में सबसे पहले बात हम वासको दिगामा के बारे में जानेगे वास्को दगामा 1498 बेस भी में पुर्तगाल से आया था और मौरिसस पहुचा था आप इस मानचित्र में देख सकते हैं यह पुर्तगाल दिखाई दे रहा है पुर्तगाल से आता है यह इस रास्ते का सहारा ले करके यह देखिए आ रहा है इस रास्ते के माध्यम से यह पहु जराती व्यापारी से और इससे मार्ग पहुंचता है यह स्वयन तो नहीं आया और इसने अपने एक चेले को जिसका नाम अब्दुल मनीद था उसको वास्को दगामा के साथ भारत भेज दिया और काली कट यह पहुंच जाता है यहां से आप देख रहे हैं और इससे यह होते हुए काली कट पहुंच जाता है इस तरह से वास्को दगामा 1408-2SB में पुर्तगाल से चल करके भारत आ जाता है लोगों से रास्ता पूंचते पूंचते हैं वास्को दगामा विक्टर नामक जहाज से भारत आया था प्रसनाप से पूंच जायाएगा किस जहाज का उसने इस्तमाल किया था काली कट पहुंचा प्रिजेंट में केरल राज्य में है कप कडाबू समें एक बंदरगा हुआ करता था वहाँ पर उतरता है जब यह यहाँ पर उतरता है तो यहाँ पर चूलिया नामक जो मुस्लिम अरभ व्यापारी थे उन्होंने इसका विरोध किया उसका मज़ रहा थे कि कहीं ने कहीं हमारे व्यापार में यह प्रॉब्लम क्रेट कर सकता है इसलिए उन्होंने इसको भाव नहीं दिया लेकिन यह पहुंचता है जमोरिन वंस के हिंदू सासक क्रश्णराज के पास क्रश्णराज ने इसका स्वागत किया और मसाले जड़ी इसको प्रॉटिया इन सब को ले जाने के लिए इसको आग्या वीदी इस तस्वीर के मादम से आप देख सकते हो यह इंदू सासक है जमोरिन उसको परमीशन दे रहा है यहां से वासको दगामा बहुत सारा माल ले जाकर के बहुत सारे मसाले ले जाकर के यूरूप में आपने भी पीछे देखा कि चूलिया जो अरव व्यापारी थे उनका प्रभुत था व्यापार में इन्हों ने काफी जादा इसको परिशान किया था यह सारी चीजों की सारी समस्याओं को यहां से श्टडी करके जाता है और उसका काट करने के लिए भेजता है पेड्रो अ परिश कैबरल नामक व्यक्ति के नेत्रत्त में दुती पुर्तगालिय भियान भारत आता है उसके तस्वीर आप देख सकते हैं यहां पर यह अपने साथ तोप और बंदूग भिलाया यानि जो लोग इसको परिशान कर रहे थे पुर्तगालियों को उनकी व्योस्था के परिशात बारूद का इस्तमाल पहली बार उन्हों ने किया था पुर्तगालियों ने किया था अलाकि इससे पहले तोपो का सरप्रतम भारत में प्रियोग मुगलों ने किया था बाबर ने बाज और की युद्ध में किया था लेकिन बंदूख और गोला बारूद दूनों क इसके बाद 1502 सबी में वास्को दगामा पुनै भारत आता है 153 में इन्हों ने पनी पहली फैक्टरी कोचीन में और 155 सबी में इन्हों ने दूसरी फैक्टरी कन्नूर में इस्थापित की तो कोचीन में पहली फैक्टरी और दूसरी फैक्टरी इन्हों ने कन्नूर में है यह उसकी कोचीन की जहां पर दफनाये गया था वहां की दस्बीर आप देख सकते हैं हाला कि 1961 में जब यह पुर्टगाली भारत से विदा हो जाते हैं तो अपने साथ इसके अस्तियों सेसों को ले जाते हैं और पुर्टगाल की राजधानी लिजबन में उसको विदुवत दफनाया जाता और उसका मगबारा पनौ आया जाता है तो हमने अभी आपको बताया कि इन्हों ने जो प्रशासन जो अपनी विवस्था की थी अपने जो कोठिया बनाई थी अड़े बनाये थे उनको विवस्थित देखने के लिए उनका प्रशासन देखने के लिए अब गवर्णर बना करके भीज़ेंगे तो इनके पहले जो गवर्णर थे आपसे किसको पूछा जाएगा पुर्दगालियों ने पहला गवर्णर किसको बनाया फ्रांसिस्को डी अलमीडा को 155 से 159 के आसपास यह यहां पर रहेगा कि पुर्दगालियों का प्रतम वाइसराय था इसने यहां पर ब्लू वाटर पॉलिशी हिंदी में इसको कहा जाता है सांत जलकी नीत का पालन किया यह सांत जलकी नीत का मतलब क्या है मतलब यह है कि भारत के आसपास जो भी समुद्र है उस पूरे समुद्र पर कबजा करना उस पर अपना कबजा करना ये इनकी policy थी क्योंकि उस समय जो भी व्यापारी आ रहे थी यूरोप से वो सब समुद्र के रास्ते से आ रहे थे अगर इनका समुद्र पर ही कपज़ा हो जाएगा तो दूसरा जो इनका competitor है वो यहाँ पर establish नहीं हो पाएगा इनको problem नहीं create कर पाएगा तो इस तरह से समुद्र पर अपना प्रभुत इस्थापित करने की नीती को सांत जल की नीत blue water policy कहा जाता है आप से पूंचा जाएगा कि भारत में blue water policy कि सने लागू की पूर्तगालियों में और पूर्तगालियों में भी फ्रांसिसको डिल मेडा ने इस policy को लागू किया था जब इसने इस policy को लागू किया तो बहुत सारे जो दूसरे पुराने व्यापारी थे वो परिशान हुए और मुखरूप से यहाँ पर जो व्यापारी थे वो मुस्लिम व्यापारी थे तो इसी वज़े से मुस्लिम सक्तियों ने मिल जुल करके एक स्निप्तु मोर्चा बनाया मिस्र, तुर्की और गुजरात के जो शासक थे तीनों ने मिल करके एक स्निप्तु मोर्चा बनाया और सिंग तो मोर्चा बना करके पुर्टगालियों के खिलाफ मोर्चा खोल दिया 1508 इसबी में इस युद्ध को खा जाता है चौल का युद्ध इस युद्ध में पुर्टगालियों को बुरी तरह से पराजित किया गया और इसमें फ्रांसिस्को डियल मीटा का जो लड़का होता बेटा होता ये भी मारा जाता है इस बात से नराज हो करके इनके जो आलाधिकारी थे उन्होंने इसको वापस बुलाने के लिए कहा लेकिन वापस जाने से पहले इसने एक बार हिम्मत जुटाए और पंद्रा सो नौ इस भी में इन तीनों सहित सिनौ को इसने पराजित कर दिया और इस तरह से संपोंड किसाई जैकत में पुर्टगाली नौ सैनिक जो शक्ति थी उसकी स्रेश्टता सिद्ध हो जाती है तो अलमीडा ने इस तरह से अच्छा काम किया अलमीडा के बाद अलफांसो डी अलबुकर्क अगले आते हैं गवर्नर और इने पुर्टगाली शक्ति का वास्त्विक संस्थापक कहा जाता है क्यों कहा जाता है है यह आपको जल्दी समझ में आ जाएगा क्यश्ट बहुत इंपॉर्टेंट है भारत में पुर्टगाली शक्ति का वास्त्विक संस्थापक किसे कहा जाता है अलफांसो डी अलबुकर्क को कहा जाता है चली देखते हैं क्यों कहा जाता है सबसे पहला ये उस समय बीजेणागर सामराज जो था उसके सा सकते हैं कृष्णि देवराय उनके साथ संधी करते हैं और कहते क्या हैं पुर्दगाल से आने वाले घोडों की विक्री बीजेणागर में की जाएगी जो भी पुर्दगाल से घोड़े लाए जाते हैं भारत में बेंचने के लिए, वो सिर्फ और सिर्फ कहां पर बेंचे जाएंगे, बीजे नगर समराज में बेंचे जाएंगे, साथी कृष्ण देवराय से समझोता करके, या कृष्ण देवराय की हेल्प से, तो कृष्ण दे में, आगे चलकर के 1530 में इसी गोवा को यही राजधानी बनाएंगे, और यही गोवा पुर्दगालियों को भारत में सबसे मुख्य अड़ा बन जाएगा, कृष्ण देवराय से भटकल का भूभाग प्राप्त किया, और अपने सेना पती फादर लुई को कृष्ण देव प्रवान कोष्छन है, फादर लुई को इन्हों ने कृष्ण देवराय की सेना में एपॉइंट किया था, किसने एपॉइंट किया था, अल्भुकर्क ने, ठीक है, तो क्रष्ण देवराय से काफी न्हों ने अमित्रता कर रखी थी, काफी हलप ली उन्से, इसके बाद इन कि यह आगे देख लेते हैं 1511 इस्वी में दच्छन पूर्व एश्या की महत्पूर्ण मंडी मलक्का मलक्का दच्छन पूर्व एश्या में यानि भारत के दच्छन में आप चले जाएंगे इंडोनेशिया के असपास तो मलक्का जलसंदी मिलेगी तो मलक्का पर इसने अधि पर्षियन गल्फ आप यहाँ पर देख सकते हैं ये यह यह है तो हार्मुझ जल्संदी यहाँ पर है हार्मुझ की जल्संदी पर इसने कबजा कर लिया इसके बाद लेकिन बार-बार प्रयास करने के बाद भी आदन पर अधिकार नहीं करपाया है यहां पर आप देख सकते हैं आदन की खाड़ी दिखाया दे रही है इस पर वो कबजा नहीं कर पाया अगर इस पर भी कबजा उसका हो जाता तो पूरी पूरे जो लाल सागर का दियापार था ये इसके हाथ में आ जाता तो ये भी ये भी अधश्रपूर बेस या जो था वो अभी तीनों चीजिस के कबजे में अगर हो जाती तो पूर्दगाली वास्तों में बहुत ज़्यादर सब्साली हो जाते हैं इसके बाद कुछ फैमस कुश्चन इससे बनते हैं अलवकर्क भारत में इस थाई पूर्दगाली अबादी बसाना चाहता था ये इसी वज़ेस इसने स्वदेश वास्यों को भारती इस्त्रियों से विवाह करने के लिए पुरुष साहिद किया, क्योंकि वहां से पुरुस पूरुस आये थे और अपनी स्वाहिम की ये सेना चाहते थे, अपने आपको पॉपुलेशन बढ़ा करके मजबूत करना चाहते थे, यहां पर कि वह पुर्तगाली गुवर्णर कौन था जिसने भारत में सती प्रथा का विरूद किया था तो आपको इसी विक्ति का नाम बताना है भारत का पहला चर्च पीशी के समय में गुवर्ण बनवाय गया और 1515 मिश्की यहां पर डेथ हो जाती है इसको गुवर्ण में दफना दिया जाता है कुछ समय बशात नीनो डी कुनहा नाम के विक्ति को यहां का वाइसराय बनाया जाता है यह मुगल दरबार में आने वाला पर्थम पुर्तगाली बाइसराय था यानि इससे पहले मुगल थे ही नहीं आप जानते हैं कि 1526 में तो मुगल आते हैं तो 1529 में यह आता है तो पहला वैक्ति था, पहला कोवर्णर था वाइसर आया था, पुर्दगाल का, जो मुगलों के दरबार में आया था. मिला किस से था, बाबर की दरबार में गया, पेसे से डाक्टर था, यह important question है, पेसे से डाक्टर था, और इसने हुमायू के फोडे का इलाज किया था, हुमायू को फोडा कोई हो गया रहोगा तो उसका इलाज किया था, और कुन्हा का उलेक बाबर ने अपनी आत्मकता में अन एक बहुत ही important question है, 1530 में गोवा को कोचीन के इस्थान पर पुर्टगाली सामराज की राजदानी बनाए गया, तो गोवा को छीना किसी और ने था, और राजदानी किसी और ने बनाए, अल्बुकर्क ने छीना था और निनोटी कुना ने उसको अपनी capital बनाया, पूंच ल आगे चल करके, जब देश आजाद होता है, पुर्टगालियों से, 1961 में तब इन सारी चीजों को छोड़ के चले जाते हैं, और बाद में इनको एक केमसासित प्रदेश के रूप में जाना जाता है, कई केमसासित प्रदेशों में दमन और दीप को अलग-अलग, सालसेट आ असकरी, कुन्हा से मिलता और गुजरात का दमन करने है, तो सहायता की मांग करता है, होता ये है, कि जब यहाँ पर हुमायू का सासन था, तो हुमायू का सासन के समय गुजरात, जो था, उस उतन्त हो गया था, और गुजरात का दमन करने के लिए, जो हुमायू का भाई था करी था उसने इससे help माली थी इस बात को हम आगे चल करके मुगल में अच्छी तरह से पढ़ेंगे आए बात करते हैं पुतगालियों के एक बहुत important topic के बारे में जिसके बारे में सब्सक्राइब कार्ट्ज आर्मेडा काफिला system इसको किस ने काफिला system के बारे में समझना पड़ेगा cards का मतलब एक प्रकार का permit एक प्रकार की permission यानि किसी विवेक्ति को भारत में व्यापार करना है तो उसको एक प्रकार की permission लेनी पड़ेगी cards permission लेनी पड़ेगी तब ही वो विवेक्ति भारत में व्यापार कर सकता है पर्मीशन के बदले उसको कुछ टैक्स भी पे करना पड़ेगा, तो अगर किसी विक्त कुछ टैक्स पे करना पड़ेगा, तो पर्मीशन क्यों लेगा वो, लेकिन उसको लेना पड़ेगा, क्यों, क्योंकि उसके पास, यानि पुर्दगालियों के पास आर्मेडा है, आर्मे हुण होने मना कर दिया कि हम कार्ड नहीं लेंगे कि कार्डज लेंगे पर्मिट लेंगे तो हमको कुछ टैक्स पे करना पड़े न। हमने अगर मना किया तो हमें धणने धंकाने के लिए एक खड़ा हुआ है एक नौसेनिक बेडा साइनिकों से लैस जो पूला बारूच को खड़ा हुआ है जो हमें मारेगा हमको तैसनेस कर देगा तो कार्टे लेना पड़ेगा एक फ्रकार का पर्मिट लेना पड़ेगा इस पर्मिट को लेने के बाद आप देख रहे हैं यहां पर नीचे लिखा हुआ है, इस पर्मिट के बिना कोई भी भारती और भी जहाज अरप सागर्म नहीं जा सकता था, इससे कार्ट और मेड़ा व्युस्ता कहा गया है, जो भी विक्ति अनुमत पत्र को ले लेता था, तो उसे काली मिर्च तथा गोला वारूत का व्यापा इसलिए नहीं कर सकते, क्योंकि पुर्तगाली काली मिर्च को यूरोप में बेंच कर अतधिक लाव कमाते हैं, गोला वारूत का हम व्यापार इसलिए नहीं कर सकते, क्योंकि गोला वारूत अगर हम लेकर आते हैं, तो हो सकता है हम पुर्तगालीों को रुपसान पुर्तगाली बेड़ा साथ साथ चलता था, यानि मालीजे हम लोगों के, हम जैसे दस व्यापारी हैं, उनके अपने अपने जहाज है, इन सारे जहाजों के अगल बगल या साथ साथ पुर्तगालीओं का नौसेनिक बेड़ा चला करता था, देख रेक के लिए, कि ये लोग कहां जा रहा हैं, किसे व्यापार कर रहां है? पहली बात, और हमारी आंटर्गाली भी नियम कानून बना के रखें उनके अंत्रकति व्यापार कर रहा नहीं कर रहां हैं, साथ ही साथ, इनकी शेवटी भी हमें करना है, हमने को कि इनको permit दिया है, courage दिया है, बदले में इनसे tax ले रहे हैं, तो उस tax के बदले हम इनकी safety भी कर रहे हैं, और safety के साथ-साथ इनकी जो है चानवीन भी कर रहे हैं, कि कहीं ये गलत चीजों का व्यपार तो नहीं चुपके से कर रहे हैं, तो काफिला इसी को system कहा जाता है, काफिला system यानि इन लोगों के साथ-साथ एक काफिला चल रहा है, इनकी safety के लिए और इनकी जासुसी के लिए, तो तीन चीज़ आपको समझ में आ गई, cards एक प्रकार का permit दिया जा रहा है, आर्मेडा अगर यह permit नहीं लेते हैं, तो इस आर्मेडा से डरा करके धमका करके इनको cards लेना पड़ेगा, नहीं लेंगे तो इनके शिकार होंगे, और जो भी व्यक्ति cards राप्त कर लेता है, तो उनको व्यापार में help करने के लिए काफिला system होता है, जो उनकी पीछे पीछे चलता है, उन पर निगरानी भी करता और उनकी शुरत खबी करता है, इस व्यापार को लागू किया था पुर्थगालियों ने, और एक प्रकार की कह सकते हैं, जबरन व्यापार थी, जबरन व्यवस्ता थी और यही व्यवस्ता कहीं न कहीं आगे चलके पुर्तगालियों का जो व्यापार है उसमें नुक्सान पहुँचाएगी उनके व्यापार में फानी पहुँचाएगी आगे चलके कुछ facts हैं जो परिच्छों में पूछे गया है 1542 CCB में पुर्तगाली जो गवर्नर थे मार्टिन अलफांसो डेस्यूजा इनके साथ सेंट फ्रांसिस जेवियर भारत आये एक प्रकार के संत थे यह तो पूछे जाता है कि चार आपसन आपको दे दिये जाएंगे किस पुर्तगाली गवर्नर के समय में या किसके साथ में सेंट फ्रांसिस जेवियर भारत आये थे तो आपका आप्शन मिलेगा मार्टिन अलफांसो डेस्यूजा के साथ आये थे इंपोर्टन कोस्टन है परिच्छा में पहुँच अगया अगली बात भी बहुत ही महत्तपूर्ण है पुर्तगाली गवर्नर बनने वाले एंटूनियू दा नुरोन जब गवर्नर बन करके आये थे तो इनके गवर्नर बन के आने के समय अकबर जो मुगल सासक था वो कैमबे गया था और अकबर के कैमबे जाने के परणाम सुरूप बाद में 1589 भी में अकबर के इबादत खाने में आने वाले पृत्वम पृतगाली जेसुट मिशन रुडोल्फ एकवानिय के नितुरत में आया था यानि अकबर इनसे मिलने के लिए गया तो बदले में अब जेसुट मिशन यानि इसाईοιों का एक मिशन है रुडोल्फ एकवानिय के नितुरत में अकबर के दरवार में आया इबादत खाने में आया इसमें एक दुभासिया यानि जो दोनों लेंगउज बोल सकता था जो अकबर भी समझ जा है और जो अंगरेद भी समझ जा है Francis Henry Queijs था साथ ही इनके साथ इसाई पादरी Anthony Montserrat इसमें इस मिशन में सामिल थे तो ये दोनों बहुत important है Anthony Montserrat इसमें आये हुए थे और यही जो Montserrat थे अकबर को इन्होंने इसाई धर्म की मोलबोत सिच्छों से परचित करवाया था ये important question है साथ ही अकबर ने इसको पुत्र मुराद का सिच्छक भी नुक्त किया था ताकि पुर्तगाली भासा को सीख सके उनका बेटा मुराद तो ये सारे question पूँचे गया है साह जहां के अनुमत से इन्होंने बदेल में इन्होंने कारखाने खोल लिये थे हलांकि आगे चल करके साह जहां नाराज हुजाएंगे इनकी विस्तारवादी नीतियों से और हुगली नगर को घेर लेंगे इनको ख़देड देंगे उस कहानी को कभी हम देल से पढ़ेंगे आगे चल करके प्रशना पूचे जाता है कि पूर्टगालियों के हुगली नगर को किस गुबल सासक ने घेर लिया था साह जहां ने घेर लिया था आएए पूर्टगाली फैक्ट्रियों की इस्तिति के बारे में बात कर लेते हैं वह कौन कौन से पूर्टगाल फैक्रियों थी जो पूर्टगर तटपर पूर्वे तटपर दचण एसर snippet दशन पूर्वेसे में इस्तापित थी सब से पहले चलते हैं पूर्टगाली फैक्ट्रिय थी सूरत दमन दीव गुजरात में आप यहाँ परमांचित में देख सकते हैं सूरत यह फैक्टर हो गई सूरत इसके बाद दमन दीव दीव आपकी यहाँ पर दिखाए दे रही है तो दमन दीव और सूरत यह गुजरात में हो गई इसके बाद सालसेट और बसीन महरास्ट में हैं चलिए ढूरते हैं सालसेट आपको दिखाई दे रही है यह यहाँ पर और इसके बाद बसीन यह आपको दिखाई दे रही है बसीन यह दोनों फैक्टरिया इनकी कहां पर हैं महरास्ट में हैं गुवा अच्छी तरह से आप जा ऐगर में यहाद का सब्सक्रेंटक जा काली होगया अर याक्क पर देख रहा हैं मुद्ष यह कं नूर हो गया और इसके बाद पर कं में पर कश्चेन कोचीन को इन्होंने पहली फैक्ट्री में कोचीन में पहली फैक्ट्री बनाई थी और कन्नूर में दूसरी फैक्ट्री इन्होंने भारत में बनाई थी यह इनके हुए पस्चमी तटपर जो भी इनके प्रमुखड़े थे आईए पूर्वी तटपर बात करते हैं तमिल लाड पर इनकी एक factory है जबकि हुगली सतगाओं चटगाओं के सब बंगाल में चल जाई है तो हुगली दिखाए दे रही है यह आपकी हो गई हुगली चटगाओं हो गई चटगाओं को ही यह port grande के नाम से जानते थे तो यह इनकी factory पूर्वी तरपर हो गई है दश्चनेशिया में स्रिडंका में आपकी हो गई कि सिलोन और दश्चनपूर्वेशिया समान्चत में दिखाए नहीं जा रहा है तो इंडोनेशिया में हो गई अम्बोयाना और मलक्का तो यह पूंच ली जाती है इनकी states पूंच ले जाते हैं इनकी location पूंच ली जाती है कि अब क्षमी तँपर फूरी तट पर है तीन चार दे दिए जाते हैं महलीजे तीन उठाली गई इ इंधर साइट से पस्चमी तट से तीन ट्था ली गई और एक उठाली गई नहीं और एक उठाली गई जहां ली या सैन्थों में पूर्वी तट कएक्षर दे दी गई हर दिखेसे प्रिष्ट से प्रिशनों पूंचे जाते हैं आ ये पतन के करणणों की तो किस बज्कboo法 वो गया अब पुर्दगालीयों के बाद अन जो लोग थे डक़आ औंग्रेज यह लोग सक्षिछ कैसेसे गया है अधार्मिक अशहसूोकररत मेरा इस वज़े से ये काफी ज़्यादा असफल रहे थे भारत में क्या किया था इन्होंने तो इन्होंने जो भी मिलती थी इनको मस्जिदें मिलती थी या मंदिर मिलते थी उनको तोड़ करके वहाँ पर चर्च बनाने का प्रयाज करते थे इस वज़े से लोगों से काफी ज़्यादा लोगों में इनके पर काफी ज़्यादा असंतोस उखपन हो गया था इनकी विवाह की नीती के बारे में हमने अभी चर्चा की थी कि महिलाओं से जबर्जिस्ती विवाह करते थे और परिश्र्थी विवाह करके,rid जब करने लगे थे, तो जंता में काफी असंतोस था साथ ही साथ, जिन महिलाओं से विवाह करते थे, वो काफी असिछित और गरीब महिलाया हुआ करती थी इस वज़े से उनसे जो संताने हुई वो भी असिच्छित और उनकी लाइफ में डिसिप्लिन नहीं हुआ करता था तो वो बेकार होने लगे उनके बच्चे और न सेडी टाइप के बच्चे होने लगे और उन्होंने पूरा बरबात कर दी नए उपनिवेस ब्राजील की कोज जब इन्होंने ब्राजील की कोज कर ली थी देखा कि भारत में कंप्टीशन बढ़ता जा रहा है तो ब्राजील की और इन्होंने रुख किया और भारत पर दिसेशन ध्यान देख इनकी दो स्पूर्ण व्यापार मना लिए हमने आपको बत जो व्यापारी थे भारत के वो इनसे खुश नहीं थे और इस वज़े सक्सेज नहीं मिल पाई परंतिम है इस्पेन द्वारा पुर्टगाल का भी लाए उधर इनके ही देश पर पुर्टगाल पर इस्पेन के द्वारा कभजा कर लिया जाता है इस वज़े से अब इनकी पुर्टगाली प्रभुत का परणाम क्या हुआ है भारत में पुर्टगाली उने आ करके गज़ा किया इसके बाद क्या इंपक्ट पड़ा आए देख लेते हैं तो सबसे पहले 15-56 में इन्होंने भारत में प्रिंटिंग प्रेस की स्थापना की थी इस चीज की चर्चा हमन जहांगीर ने डिमांड रखी इस वज़े से नोंने कुरान की भी प्रतलीप अंगरेजी में चपवाई थी और उसको चाहांगीर के सुपुर्द कर दिया था भारत में जहाज निर्माण का कारे भी प्रारूं किया था इंपॉर्टन है भारत में तंबाकु लाने का स्थे नहीं को जाता है यह मोस्ट इंपॉर्टन कुस्चन है तंबाकु भारत में पॉर्टगाली लाए थे साथ इनोंने आलू मक्कान अन्नास पपीता बादाम काजू यह तमाम सारी चीजों को विभिन यूरोप के देशों से अमेरिका से भारत में लाए थे और भारत में इसको पहुचाया था फैल आया था तो इस तरह से पॉर्टगाली के बारे में हमने सारी जानकारी कंप्लेट कर लिया है अगले वीडियो में हम डचों के बारे में पढ़ेंगे अगर हमारे वीडियो आपको पसंद आ रहे हैं अपने दोस्तों को ज़्यादा ज़्यादा सेर मिलते अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार